इस वीडियो में हम Gram Sachiv का जो एग्जाम 10 जनवरी को मॉर्निंग शिफ्ट में हुआ था उसको हम हल करेंगे। और मैं आपको बता देता हूं कि इसमें मैंने 100% सभी क्वेश्चनों को बिल्कुल 100% राइट आंसर के साथ सोल्व किया है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं रहेगी। तो चलिए बिना देरी किए हुए हम चलते हैं अपने क्वेश्चन पेपर पर। तो ये रहा दोस्तों हमारा पेपर। तो पेपर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि जीके के जो क्वेश्चंस हैं उनको मैं आपको थोड़ा डिटेल से बताऊंगा। जो आंसर है उनके अलावा भी जो तथ्य बनते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। बाकी मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश की जो क्वेश्चन है उनका मैं डायरेक्ट आपको आंसर बताऊंगा। और जो मैं आंसर बता रहा हूं वो 100% सही है, आपको दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर दूसरी वीडियो में इस, अ, मेरी वीडियो से अलावा कोई आंसर आपको मिलता है तो वो समझिए गलत आंसर है। मैं आपको बिल्कुल 100% राइट आंसर इस वीडियो में बता रहा हूँ।
Subscribe to my channel.
तो यहाँ पर पहला प्रश्न दिया गया कि Haryana में HLRDC का क्या मतलब है।
And also press this bell icon.
तो इसका आंसर जो है वो है A number, Haryana land reclamations and development corporation. ये बिल्कुल राइट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन एक मैथ का क्वेश्चन है। इसका मैं डायरेक्ट आंसर आपको बता देता हूँ। इसका आंसर है सी, 7 इसका आंसर है। इसे आप निकालेंगे तो 7 ही आएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है कि अफ्रीका के संघ में कौन सा देश स्थित नहीं है। तो इसका जो आंसर है वो है लीबिया देश स्थित नहीं है। इथियोपिया, सोमालिया और एरिट्रिया ये तीनों ही देश स्थित हैं, लेकिन लीबिया नहीं है। तो ये हमारा आंसर है। इसके बाद अगला ये क्वेश्चन रीजनिंग का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जब आप इसे हल करेंगे तो आपका आंसर सी नंबर आएगा, 511 आएगा। तो इसे आप हल करके देख लीजिए। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है ये भी एक मैथ का क्वेश्चन है। तो इसे जब आप हल करेंगे तो इसका आंसर आएगा 301, सी इसका राइट आंसर आएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि किस वर्ष में हरियाणा के सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिला है। तो इसका आंसर है सी, सन 1991 को। देखिए यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि हरियाणा के अंदर दो ही नेशनल पार्क हैं, एक तो सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान और दूसरा है कालेसर राष्ट्रीय उद्यान। ये दो ही हैं सिर्फ नेशनल पार्क हरियाणा के अंदर। इसके अलावा जो सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान है यह नेशनल पार्क सन 1991 में ही पहली बार घोषित किया गया था, उससे पहले ये नेशनल पार्क नहीं था। इसके अलावा सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क को सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य के नाम से भी पहले जाना जाता था। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान इसका नाम बाद में रखा गया और ये राष्ट्रीय उद्यान साइबेरियन सारस के लिए फेमस है। अगर यहाँ पे हम बात करें कालेसर राष्ट्रीय उद्यान की तो उसकी स्थापना सन 2003 के अंदर यमुनानगर के अंदर हुई थी और सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान गुरुग्राम के अंदर स्थित है। तो चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक मैथ का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूँ, 125 इसका राइट आंसर है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसमें आपको वार बताना है क्या है। तो ये क्वेश्चंस मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आपको कमेंट बॉक्स में इसे निकाल के बताना है कि इसका राइट आंसर क्या है। काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, मैं जल्दी जल्दी में इसे नहीं निकाल पाया था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, तीरिया के मजमूम किसके द्वारा लिखा गया है? तो तीरिया के मजमूम ये लिखी गई है अल्ताफ़ हुसैन हाली के द्वारा। अल्ताफ़ हुसैन हाली का जन्म पानीपत के अंदर हुआ था और इनकी मृत्यु सन 1914 के अंदर हुई थी। और अल्ताफ़ हुसैन हाली मिर्ज़ा गालिब के शिष्य रहे थे। यहाँ पर इन्होंने तीरिया के मजमूम तो लिखी थी, इसके अलावा इन्होंने इन्होंने मजलिस कुल निसा, यादगार ए गालिब और सफ़रनामा भी कुछ प्रसिद्ध पुस्तकें लिखी थी। तो चलिए इसके बाद देख लेते हैं। इसके बाद है हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका आंसर है भगवत दयाल शर्मा, डी हमारा राइट आंसर है। यहाँ पे जो भगवत दयाल शर्मा है ये झज्जर के बेरी गांव से संबंध रखते हैं। अगर यहाँ पे राज्यपाल के बारे में पूछा जाता कि हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन है तो इसका आंसर होता धर्मवीर सिंह। अगर यहाँ पे पूछा जाता कि हरियाणा के पहले विधानसभा अध्यक्ष कौन है तो वो होती सन्नो देवी। और सन्नो जो देवी हैं वो हरियाणा के साथ साथ भारत की भी पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया? तो ये लगाया गया था 21 नवंबर 1967। हरियाणा के अंदर अभी तक तीन बार ही राष्ट्रपति शासन लगा है। पहली बार राष्ट्रपति शासन 1967 के अंदर राव वीरेंद्र सिंह के शासनकाल में लगा था। दूसरी बार 1977 के अंदर बनवारी दास गुप्ता के काल में लगा था और तीसरी बार सन उन्नीस सौ इक्यानवे में ओम प्रकाश चौटाला के समय में लगाया गया था। इसके बाद ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसका जो आंसर है वो सी नंबर इसका आंसर है इक्कीस छियालीस तिहत्तर। इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली प्रत्यक्ष चुनाव आधार पर स्थापित की जाती है? तो इसका जो आंसर है वो है ग्राम पंचायत, ये हमारा आंसर आएगा। जो ग्राम पंचायत है इसके अंदर सरपंच का जो चुनाव है वो प्रत्यक्ष प्रणाली के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा अगर लोकसभा के सदस्यों की बात की जाए तो वो भी प्रत्यक्ष प्रणाली के द्वारा ही चुने जाते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर ब्लॉक समिति या फिर जिला परिषद की बात की जाए तो ये जो दोनों हैं ये चुने हुए सदस्यों के चुनाव के द्वारा ही चुने जाते हैं। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है ये मैथ का क्वेश्चन है, इसे आप सोल्व करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा राइट आंसर वो आएगा सी नंबर पंद्रह बटे सोलह इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद है हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय बागवानी बाजार जो है वो कहाँ पर स्थापित किए जाने की योजना है? तो ये योजना है सोनीपत में, सोनीपत के गन्नौर के अंदर इसे स्थापित किया जाएगा।
इसके बाद अगला प्रश्न है, कौन सा ब्रिटिश गवर्नर प्लासी के युद्ध के दौरान बंगाल के नवाब से लड़ा था? तो इसका आंसर है ए, रॉबर्ट क्लाइव लड़ा था। तो यहाँ पर रॉबर्ट क्लाइव ने ये युद्ध सत्रह सौ सत्तावन के अंदर लड़ा था, जो कि प्लासी के युद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुआ था। और रॉबर्ट क्लाइव ने यह युद्ध सिराजुद्दौला के साथ लड़ा था। सिराजुद्दौला को इस युद्ध में मीर जाफर के द्वारा धोखा दिया गया था, इसी वजह से सिराजुद्दौला इस युद्ध को हार गया था। इसके बाद है, इस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा भारत में मतदान की आयु घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है। तो ये की गई है इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा, जो कि 1989 से 1961 के बीच लागू किया गया था। और उस समय जो प्रधानमंत्री थे वो राजीव गांधी थे। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है इसका मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर आएगा 16, बी इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसे आप निकालेंगे तो इसका आंसर आएगा उत्तर पूर्व दिशा, ए नंबर 5 किलोमीटर, ये इसका आंसर आएगा। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन आता है वो है क्वेश्चन नंबर 20, फॉन्ट आकार को बिंदुओं में मापा जाता है, यह बिंदु 1 इंच का डैश है, तो इसे आप निकालेंगे तो ये होता है एक बटे बहत्तर, बी इसका आंसर होगा। इसके बाद है हरियाणा को डैश कहा जाता है, तो हरियाणा को कहा जाता है भारत की गेहूं की टोकरी, बी नंबर हमारा आंसर है। अगर हम बात करें हरियाणा के क्षेत्रफल की, तो हरियाणा का क्षेत्रफल है चौवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर, जो कि कुल भारत का एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत है, तो इसे भी आप ध्यान रखिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि वह वायसराय जिसे भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है वो कौन थे? तो इसका आंसर है B number, Lord Ripon. Lord Ripon के टाइम में अठारह सौ बयासी में ग्राम बोर्ड की भी स्थापना हुई थी, तो इस बात को भी आप ध्यान रखना। इसके बाद है हरियाणा में डेरू क्या है? तो हरियाणा में जो डेरू है वो लकड़ी के खोल से बना एक यंत्र है, बी हमारा आंसर होगा। इसके बाद है तुषार क्या है? तो इसका आंसर है डी नंबर, ठंडी सतहों पर बने जो हिमांक से नीचे सघन होने पर बनते हैं, ये इसका आंसर होगा। इसके बाद अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के अनुसार राज्य को निम्नलिखित प्रयास करने चाहिए। तो इसका जो आंसर है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो ए नंबर है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना, दूसरा है राष्ट्रों के बीच न्यायपूर्ण और सम्मानजनक संबंध बनाए रखना, और इसके बाद है ये वाला नहीं है, ये गलत आएगा, और ये जो डी है ये आएगा अंतर्राष्ट्रीय कानून का सम्मान करना, यानी कि हमारा जो आंसर है वो ए, बी और डी है। ए, बी और डी, देखिए ये रहा ए, बी और डी, सी हमारा आंसर होगा।
तो चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है, करनाल का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो करनाल का जो युद्ध है यह है नादिर शाह और मोहम्मद शाह के बीच लड़ा गया था। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी, नादिर शाह और मोहम्मद शाह। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो नादिर शाह था इसने मयूर सिंहासन को लूटा था। वो मयूर सिंहासन लूट के लेके गया था, जिसका निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। और मयूर सिंहासन पर ही भारत के अंदर कोहिनूर हीरा लगा हुआ था, जो भी साथ साथ नादिर शाह इसको भी लूट कर ले गया था। इसके अलावा नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन भी बोला जाता है। और भारत के नेपोलियन की बात करें तो ये समुद्रगुप्त को बोला जाता है। वैसे अगर ओरिजिनल नेपोलियन की बात करें तो उसका पूरा नाम नेपोलियन बोनापार्ट था, जो कि फ्रांस का शासक था। और नेपोलियन बोनापार्ट ने अपना अंतिम युद्ध 1815 में वाटरलू का युद्ध लड़ा था, जिसके बाद उसका पतन हो गया था। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा एक मध्य एशियाई नहीं है? तो यहाँ पे जो आंसर है वो है डी, अजरबैजान, इसका आंसर है। इसके बाद है एक डैश सभी स्रोत कूटों को मशीन कूट में बदल देता है और एक निष्पादन योग्य फाइल बनाता है। तो इसका आंसर आएगा कंपाइलर, ये हमारा आंसर होगा। इसके बाद है किस प्राधिकरण के द्वारा मानेसर में औद्योगिक मॉडल टाउनशिप विकसित की गई है? तो इसका आंसर आएगा हरियाणा राज्य औद्योगिक विकास निगम, जो कि मानेसर में है, जो कि गुरुग्राम जिले के अंतर्गत आता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है एस सी एस आई का विस्तृत रूप क्या है? तो इसका आंसर हो गया small computer system interface, B हमारा आंसर हो जाएगा। इसके बाद है सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ चौरानवे के दौरान दिल्ली और हरियाणा पर डैश का शासन था, किसका शासन था? तो उस समय हरियाणा पर जो शासन था वो था महादजी सिंधिया का शासन। इसके बाद है निम्नलिखित में से सम इलेक्ट्रॉन्स आयन है, तो इसका आंसर है D number, N three minus, O two minus और एफ माइनस। इसके बाद है राजा गजपत सिंह के द्वारा सत्रह सौ पिचहत्तर में बनाए गए किले का नाम बताइए। तो राजा गजपत सिंह ने जो किला बनाया था वो बनाया था जींद का किला, सी हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर लोहारू का जो किला है वो भिवानी के अंदर बन रहा है और जो गोहाना का किला है यह सोनीपत के अंदर स्थित है और कैथल का तो पता ही है, कैथल के अंदर है। इसके बाद है विषम शब्द चुनिए, तो ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए गाजर जो होती है वो ज़मीन के अंदर होती है, आलू भी ज़मीन के अंदर होता है, अदरक भी ज़मीन के अंदर होती है, लेकिन टमाटर ज़मीन से बाहर होते हैं। तो यहाँ पर डी हमारा आंसर हो जाएगा।
इसके बाद है हरियाणा की विधानसभा के पहले स्पीकर कौन थे? तो इसका आंसर है बी, यानी कि सन्नो देवी। तो यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें क्लियर करना बेहद ज़रूरी है। यहाँ पर अगर पूछा जाएगा कि हरियाणा की विधानसभा के पहले स्पीकर कौन है, तो पहले स्पीकर सन्नो देवी ही हैं। अगर यहाँ पे बात किया जाए कि पहली महिला विधानसभा की स्पीकर कौन है, तो वो भी सन्नो देवी हैं। लेकिन अगर यहाँ पे बात की जाए कि हरियाणा की पहली विधानसभा पुरुष स्पीकर कौन है, अगर पुरुष की यहाँ पे पूछा जाएगा तो यहाँ पे जवाब हमारा चेंज हो जाएगा, यहाँ पे जवाब हो जाएगा राव वीरेंद्र सिंह। इसके अलावा जो सन्नो देवी है वो हरियाणा की पहली विधानसभा के साथ साथ भारत की भी सबसे पहली विधानसभा की महिला अध्यक्ष हैं। ठीक है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि राव वीरेंद्र सिंह जो हैं, जो कि अगर पुरुष का पूछा जाएगा तो ये आएंगे राव वीरेंद्र सिंह जी, और ये बाद में गैर कांग्रेसी सीएम भी बन गए थे। तो इससे रिलेटेड भी प्रश्न काफ़ी बार पूछा जाता है कि गैर कांग्रेसी सीएम कौन बने थे, तो वो थे राव वीरेंद्र सिंह। फिलहाल हरियाणा के अंदर जो विधानसभा अध्यक्ष बने हुए हैं वो हैं ज्ञानचंद गुप्ता जी, तो इसका ध्यान रखना। तो चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत में पंचायती राज प्रणाली की अनुशंसा की थी? तो ये की थी सी नंबर बलवंत मेहता समिति के द्वारा। तो ये जो समिति आई थी ये उन्नीस सौ सत्तावन और अट्ठावन के बीच में आई थी। अगर यहाँ पे बात की जाए अशोक मेहता समिति की तो वो उन्नीस सौ सतहत्तर और अठहत्तर के बीच में आई थी। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है, इसका डायरेक्ट मैं आपको आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर जो है वो है बी, बाईस एम इसका आंसर है। इसके बाद है हरियाणा के किस जिले में कालेसर वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? तो कालेसर वन्यजीव जो अभ्यारण्य है यह यमुनानगर के अंदर स्थित है। बी हमारा राइट आंसर होगा। जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया है कि हरियाणा के अंदर सिर्फ दो ही नेशनल अभ्यारण्य है, एक तो कालेसर जो कि यमुनानगर में है, दूसरा है सुल्तानपुर जो कि गुरुग्राम के अंदर है। तो इन दोनों को ही आपको अच्छे से याद रखना है। अगर यहाँ पे पूछ लिया जाए कि कोटला झील कहाँ पे है, तो कोटला जो झील है वो मेवात के अंदर है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की कौन सी धारा मुख्य कार्यपालक अधिकारी और जिला परिषद के अन्य स्टाफ की नियुक्ति से संबंधित है? तो ये संबंधित है धारा 133 डी हमारा आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कौन से दो भारतीय राष्ट्रपति अपने कार्यकाल के दौरान मृत्यु को प्राप्त हुए थे? तो यहाँ पर एक तो थे जाकिर हुसैन फर्स्ट नंबर, और दूसरा है फर्रुखदीन अली अहमद, ये दोनों ही पद पर रहते हुए मृत्यु को प्राप्त हुए थे। तो पहला और तीसरा हमारा आंसर होगा। तो पहला और तीसरा कहाँ पर है? ये रहा, सी हमारा आंसर होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के उस क्रिकेट व्यक्तित्व का नाम बताइए जिसकी कप्तानी में भारत ने उन्नीस सौ तिरासी में प्रथम क्रिकेट विश्व कप जीता था। तो उन्नीस सौ तिरासी में आप सभी को लगभग पता होगा, कपिल देव की कप्तानी के अंदर भारत ने जो विश्व कप है, क्रिकेट कप, वो जीता था। तो डी हमारा यहाँ पर आंसर होगा। यहाँ पे मैं बता दूं कि उस समय भारत का जो मुकाबला है वो वेस्ट इंडीज़ के साथ था और उस समय जो कुल ओवर होते थे वो 50 की बजाय 60 ओवर होते थे। तो अगर यहाँ पे बात की जाए कि उन्नीस सौ तिरासी के बाद भारत ने कब वर्ल्ड कप जीता, तो वो जीता था सन 2011 के अंदर, और वो जो धोनी है उनकी कप्तानी के रहते हुए जीता था। कपिल देव को हरियाणा का हरिकेन के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में निम्नलिखित में से सही उत्तर की पहचान कीजिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो ए ही इसका राइट आंसर आएगा। अध्याय डबल एक्स चुनाव से संबंधित प्रावधानों से संबंधित है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो एक मैथ का क्वेश्चन है, तो इसका डायरेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इसका आंसर है बी, दो सौ चार रुपये। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चवालीस है, इसका जो आंसर है वो ए है, M L T minus one. इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो पैंतालीस है, पंचायती राज प्रणाली में राज शब्द का मतलब क्या होता है? तो राज शब्द का जो मतलब होता है वो रूल से होता है, ए हमारा आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, टोडरमल ने किस मुगल सम्राट के शासन के दौरान भू राजस्व की शुरुआत की थी? तो इसका जो आंसर है वो है डी, अकबर की शासनकाल में की थी। तो यहाँ पे जो टोडरमल था वो अकबर का भू राजस्व मंत्री था। इसके अलावा अकबर अपने जो दरबार है उसके अंदर नवरत्नों को रखता था। नवरत्नों में कुछ फेमस थे, जैसे मुल्ला दो प्याजा, वो अकबर का रसोईया होता था। उसके अलावा अबुल फजल था जिसने आईने अकबरी भी लिखी थी और अकबरनामा भी उनके द्वारा लिखी गई थी। इसके अलावा संगीतज्ञ थे जो कि तानसेन थे। इसके अलावा अकबर का जो बचपन का नाम था वो महेश दास था, जो ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जाता है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है, हरियाणा के उस जिले का नाम बताइए जो प्रसिद्ध हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतज्ञ पंडित जसराज का जन्म स्थान है। तो इसका आंसर है हिसार, डी हमारा आंसर हो जाएगा।
यहाँ पर पंडित जसराज जी की बात हो रही है तो पंडित जसराज जी का जो जन्म है वो सन 1930 के अंदर हुआ था और इनकी मृत्यु 17 अगस्त सन 2020 को अमेरिका के न्यू जर्सी के अंदर हुई थी। पंडित जसराज जी को स्वर सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के राज्य विधानसभा में धन विधेयक किसकी पूर्व मंजूरी पर पेश होता है? तो ये पेश होता है राज्यपाल की पूर्व मंजूरी पर। इसके बाद है, अनुवांशिकता का नियम डैश के द्वारा प्रतिपादित किया गया। तो ये प्रतिपादित किया गया ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा। अगर यहाँ पे बात की जाए चार्ल्स डार्विन की, तो चार्ल्स डार्विन ने विकास के बारे में बताया था, थॉमस एडिसन ने बल्ब की खोज की थी और मैडम क्यूरी ने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। इसके बाद है हरियाणा के पिंजौर में स्थित यादविंद्र गार्डन के डिजाइनर कौन थे? तो ये थे नवाब फिदाइन खान। डी हमारा आंसर होगा। ये औरंगजेब के चचेरे भाई भी थे। यादविंद्र गार्डन जो है इसे उत्तर भारत का नंदनवन के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, ताज़ा बना सिल्वर क्लोराइड अवशेष में उपयुक्त विद्युत अपघट्य डालकर कलिलीय विलयन में बदला जा सकता है, इसे क्या कहते हैं? तो इसे कहा जाता है पेप्टीकरण। डी हमारा आंसर हो जाएगा, ये बिल्कुल राइट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा में दरी बनाने का जो केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है? तो हरियाणा में दरी बनाने का केंद्र है पानीपत के अंदर। पानीपत को बुनकरों का शहर भी कहा जाता है। इसके बाद है भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में हरियाणा का कितने प्रतिशत हिस्सा है? तो ये मैंने जैसा कि पहले बताया ही था, इसमें हरियाणा का जो कुल हिस्सा है वो एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत है। इसके बाद रजिस्टर रजिस्ट्रारों का आकार जो कभी-कभी डैश कहलाते हैं, किसी दिए गए समय पर कंप्यूटर जिन आंकड़े की मात्रा के साथ कार्य कर सकता है उसे दर्शाता है। तो ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, इसका जो आंसर है वो है डी, रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसके बाद है हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की कौन सी धारा मतदान की गुप्ता का अनुरक्षण संबंधी है? तो ये है बी, धारा एक सौ तिरासी। इसके बाद है ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसका डायरेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो आंसर है वो है सी, तेईस नंबर इसका आंसर है अगर आप इसे निकाल के देखेंगे तो। इसके बाद अगला क्वेश्चन है पंचायती राज प्रणाली डैश के सिद्धांत पर आधारित है। तो ये आधारित है सत्ता का विकेंद्रीकरण पर, यानी कि सत्ता किसी एक के हाथ में नहीं होती है, वो अलग अलग लोगों के हाथ में बटी होती है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न, ये एक मैथ का क्वेश्चन है तो इसका डायरेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ। इसका आंसर है चार बटे पाँच, डी हमारा राइट आंसर है। इसके बाद है पंचायत के सदस्यों की अनर्हता किस संवैधानिक अनुच्छेद में परिभाषित है? तो ये परिभाषित है सी अनुच्छेद 243 एफ के अंदर। इसके बाद है विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है 11 जुलाई को, सी हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद है किसे पंचायती राज का शिल्पकार कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बलवंत राय मेहता को। इसके बाद ये मैथ का क्वेश्चन है तो इसका जो आंसर है वो मैं बता देता हूँ, डी, डी इसका आंसर है चार, इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद है हरियाणा में डैश भिवानी जिले का विधानसभा क्षेत्र है, तो ये है लोहारू जिले का। लोहारू से मूलचंद शर्मा संबंधित हैं, जो कि फिलहाल वर्तमान में हरियाणा के परिवहन मंत्री भी हैं। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है भारत के पंचायत राज प्रणाली में कितने स्तर होते हैं? तो इसका आंसर है डी, तीन स्तर होते हैं। पहला तो ग्राम पंचायत, दूसरा पंचायत समिति और तीसरा होता है जिला परिषद। इसके बाद ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, एक मॉनिटर का डैश प्रति सेकंड समय संख्या को इलेक्ट्रॉन्स गन स्क्रीन पर प्रत्येक पिक्स पर स्कैन कर सके, वो क्या होता है? तो वो होता है रिफ्रेश दर, बी हमारा आंसर हो जाएगा। इसके बाद है उस जिले का नाम बताइए जो हरियाणा में नालिकाओं का सबसे बड़ा उत्पादक है। नालिकाओं यानी कि जो लोहे की पाइप होती है उनका उत्पादक है। तो लोहे का सामान है तो आपको पता ही है हरियाणा के अंदर आयरन सिटी किसे बोला जाता है, हिसार को बोला जाता है। तो डी हमारा आंसर हो जाएगा। जींद को बोला जाता है मिल्क सिटी के नाम से और गुरुग्राम को बोला जाता है सिटी ऑफ मिलेनियर, यानी कि अमीर लोगों का शहर। मिलेनियर यानी कि जिसके पास अरबों रुपए हैं, मिलियन रुपए हैं, उनका शहर। और जो यमुनानगर है इसे सरस्वती शुगर मिल के लिए जाना जाता है। इसके बाद है भारत के किस राज्य में पंचायती राज प्रणाली, सॉरी ये क्वेश्चंस यहाँ पर कट रहे हैं, इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, नहीं है। तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा मेघालय में भी है, मिजोरम में भी है, नागालैंड में भी है, तो उपयुक्त सभी जो है ये इसका आंसर आएगा। इसके बाद है प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, तो ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसे आप सोल्व करेंगे तो यहाँ पर 68 का आंसर आएगा डी, ई आएगा, डी एन डी एन की डी आंसर है और इसमें जो आएगा लास्ट में वो ई, ई, ई ऑप्शन आएगा, यानी कि डी इसका आंसर है। इसके बाद है पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? तो ये थे न्यायमूर्ति रामलाल।
इसके बाद है हरियाणा पंचायती राज अधिनियम 1994 का जो उत्तर है वो यहाँ पर हमें पहचानना है। तो इसका जो उत्तर आएगा वो आएगा सी नंबर, धारा 211 राज्य चुनाव आयोग के नियम से संबंधित है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित में से कौन सा गैर वोल्टलाइट्स मेमोरी का एक उदाहरण है। गैर वोल्टलाइट मेमोरी यानी कि लाइट अगर चली जाती है तो उसके बाद भी जो मेमोरी है वो सेव रहती है। तो ये आएगा A number, read only memory, R O M जिसे बोला जाता है। इसके बाद है हरियाणा सरकार के द्वारा दिए जाने वाला उच्चतम खेल पुरस्कार का नाम बताइए। तो यहाँ पर हरियाणा सरकार के द्वारा पूछा गया है तो हरियाणा सरकार के द्वारा उच्चतम खेल पुरस्कार है भीम अवार्ड, ए हमारा राइट आंसर है। तो फिलहाल ये जो अवार्ड है ये हरियाणा सरकार के द्वारा रानी रामपाल और विनेश फोगाट को दिया गया है। अगर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाता कि हरियाणा की बजाय भारत का खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च जो अवार्ड है वो कौन सा है, तो वो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे के दौरान की गई थी। इसके बाद है 2010 में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया था डॉक्टर मनमोहन सिंह के द्वारा। बी हमारा आंसर हो जाएगा। इसके बाद ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, इसे आप हल करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो बी वाला आएगा, के एल एम एन, ये आपका आंसर होगा। इसके बाद है हरियाणा में सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो ये है गुड़गांव जिला, जो कि सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला है। अगर यहाँ पे बात की जाती कि हरियाणा का सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो वो होता मेवात। यदि यहाँ पे पूछा जाता कि हरियाणा का सबसे ज़्यादा पुरुष में साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो वो आता रेवाड़ी जिला। अगर यहाँ पे पूछा जाता कि हरियाणा में सबसे अधिक महिलाओं में सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला जिला क्या कौन सा है तो वो गुड़गांव ही होता। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने अपनी प्रसिद्ध दांडी जो यात्रा है वो कहाँ से प्रारंभ की थी? महात्मा गांधी ने यह यात्रा साबरमती आश्रम से अठहत्तर यात्रियों के साथ शुरू की थी और यहाँ पर 240 दिन तक महात्मा गांधी को चलना था। एक दिन के अंदर 10 मील की जो दूरी है वो तय करनी थी। 5 अप्रैल को महात्मा गांधी दांडी पहुंच गए थे और अगले दिन यानी कि 6 अप्रैल को इन्होंने नमक बनाया था और अंग्रेजों का जो नमक कानून है उसे तोड़ा था। यहाँ पे अगर भारत छोड़ो आंदोलन की बात की जाती तो वो जो शुरुआत की गई थी उसकी शुरुआत 8 अगस्त को की गई थी।
क्योंकि भारत छोड़ो आंदोलन है काफ़ी फेमस है और काफ़ी एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो इसे भी आप ध्यान रखना। 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की गई थी। तो चलिए इसके बाद अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आगे इंग्लिश और हिंदी आ गई है, तो इनमें कोई जीके के क्वेश्चंस नहीं है, तो डायरेक्ट मैं जो आंसर है वही आपको बता दूंगा। तो इंग्लिश का क्वेश्चन नंबर जो सतहत्तर है इसका आंसर है C number, you misuse it and if you don't. इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो अठहत्तर है इसका आंसर है डी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 79 का जो आंसर है वो है सी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 80 का जो आंसर है वो है ए, वाइल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इक्यासी का जो आंसर है वो है सी, कैज्यूज्ड। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 82 का जो आंसर है वो है ए, ट्रांसमिटेड। इसके बाद क्वेश्चन आते हैं हिंदी के, तो यहाँ पर हम हिंदी देख लेते हैं। त्रिशूल उपनाम किसका है? तो ये है गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, डी हमारा आंसर होगा। इसके बाद है हिंदी किस परिवार की भाषा है? तो ये है भारोपीय, सी हमारा आंसर होगा। इसके बाद है निबंध गद्य की कसौटी है, ये है किसकी रचना है? तो ये रचना है रामचंद्र शुक्ल की, डी हमारा आंसर होगा। इसके बाद है इनमें से कौन प्रथम तार तक के, सॉरी ये पीछे मिट गया, मैं आपको नहीं दिखा पाया। तो इसका जो आंसर होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। इसका आंसर होगा नेमी चंद्र जैन, ये हमारा आंसर होगा। इसके बाद है भाव विस्तार को डैश भी कहा जाता है, तो ये कहा जाता है पलवन। इसके बाद है बंगाल का काव्य के लेखक कौन है? तो ये थे, अ, हरिवंश राय बच्चन, डी हमारा आंसर होगा। इसके बाद है बरवे नायिका भेद ग्रंथ के रचयिता जो है वो कौन थे? तो ये थे ए नंबर रहीम थे। इसके बाद है हिंदी में वैज्ञानिक आलोचना का संतृप्त आपको बताना है, तो ये जो है इसका राइट आंसर है C Acharya Ramchandra Shukla. I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तो जल्दी मिलेंगे ऐसे ही एक और नए एग्जाम्स के क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।